हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TanushreeElectronic's में। देखिए दोस्तों, मेरे पास आज मारुति सुजुकी कंपनी का stereo आया है। ये जो है स्विफ्ट में लग के आता है, वेगनर में लग के आता है, उसके बाद बोलेरो में भी लग के आता है, स्कॉर्पियो में भी लग के आता है। ठीक है, ये stereo में प्रॉब्लम क्या है हम लाइन दे करके आपको दिखाते हैं, क्योंकि ये stereo जो है अभी काम नहीं कर रहा है। कस्टमर ने बोला इसको रिपेयरिंग करने के लिए, तो हम इसको आज देखेंगे लाइन दे करके क्या दिक्कत है और इसको रिपेयर भी करेंगे। देखते रहिए और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, तो ये इसमें देखिए दोस्तों, एक चीज़ आपको दिखाते हैं। इसमें देखिए सीडी भी चलता है और यहाँ पे जो है पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हैं। ठीक है, यूएसबी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इसका ऑक्स लाइन है, इसमें ब्लूटूथ वगैरह नहीं होता है। कोई कोई लोग जो है कमेंट करते हैं ब्लूटूथ इसमें है कि नहीं, ब्लूटूथ इसमें नहीं होता है। ठीक है, तो इसका पीछे भी दिखाते हैं, इसमें पीछे कैसा सिस्टम है। देखिए पीछे इसका कनेक्शन देखिए, ये जो है, ये जो ब्लू कलर का जो सॉकेट है ये हमारा स्पीकर पॉइंट है और ये हमारा जो है सप्लाई कनेक्शन है। सप्लाई में जो है मेन हमारा होता है ब्लू, मतलब येलो, रेड और जो है ब्लैक, और ये वाला जो होता है इस कलर का जो कनेक्शन है, इससे क्या होता है कीपैड में जो लाइटिंग आता है, सामने जो कीपैड होता है यहाँ पे लाइटिंग आना आता है। ठीक है, उसी से कनेक्शन से यहाँ पे लाइट भी आता है। तो इसको लाइन दे करके देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। ठीक है, और इसको रिपेयरिंग करेंगे, देखते रहिए। ठीक है, मैं पहले इसको लाइन देता हूँ। तो दोस्तों लाइन देने के लिए हमें 12 वोल्ट का एडेप्टर चाहिए। वो हमने 12 वोल्ट का एडेप्टर इसमें नेगेटिव लगा के रखा हुआ है, ये हमारा पॉजिटिव है, तो इसको यहाँ पे लगाते हैं और देखते हैं इसका जो front panel है इसमें क्या आ रहा है या ऑन हो रहा है या नहीं, हम आपको दिखाते हैं। इसमें एसी का कॉर्ड भी लगा देते हैं। ये हमने एसी कॉर्ड लगा दिया। ये देखिए इसमें जो है डिस्प्ले में जीरो जीरो आ रहा है। ये जो पावर बटन है इसको प्रेस करते हैं, ये पावर बटन काम नहीं कर रहा, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम है, पावर बटन काम नहीं कर रहा। तो ये पावर बटन क्यों काम नहीं कर रहा ये हम देखेंगे। तो इससे पहले हमको जो है पावर बटन के बदले हमें एक पेन ड्राइव लगा करके हम देखते हैं, पेन ड्राइव लगाने के बाद ये ऑन होता है या नहीं। पेन ड्राइव लगा देते हैं। देखिए दोस्तों, पेन ड्राइव लगाने के साथ साथ ये ऑन हो गया। अभी इसमें देखिए ये वॉल्यूम भी काम कर रहा है, ठीक है, लेकिन पावर बटन काम नहीं कर रहा है। बाकी सब फंक्शन इसका ओके है। इसमें देखिए एस आर सी बटन काम नहीं कर रहा, ठीक है, और इसका ये भी काम नहीं कर रहा, मतलब ये, ये भी काम नहीं कर रहा है। ये दोनों बटन हमारा काम नहीं कर रहा और पावर बटन काम नहीं कर रहा। तो इसमें क्या दिक्कत होता है, किस वजह से ये काम नहीं करता है? तो अगर आप ये बटन आपका काम नहीं करेगा तो आप ऑक्स मोड में इसको बजा नहीं सकते, सिर्फ इसको पेन ड्राइव में ही बजा सकते हैं। इसका नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट भी काम कर रहा है। अगेन देखते हैं, अगेन काम नहीं कर रहा, ठीक है। इसमें हमको पैनल में काम होता है और पैनल में पैनल कैसे खोलेंगे और पैनल में कैसे रिपेयरिंग करेंगे आपको दिखाते हैं। पहले इसको बंद करके ये हमने पावर बटन प्रेस किया, बंद नहीं हो रहा, ठीक है। तो इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है, देखते रहिए। पहले इसको मैं खोल लेता हूँ। इसको खोलने के लिए हमको इसका लाइन जो है बंद करना होगा। इसमें एक फ्रेम लगा है एक्स्ट्रा करके, इसको भी निकालना होगा। अक्सर इस स्टेरियो में ये जो यूएसबी, ये जो यूएसबी का सॉकेट होता है ये लूज़ होता है। ये देखिए इस तरह से हिलता है और हिलने की वजह से यूएसबी हमारा सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। इस यूएसबी सॉकेट में से एक सॉकेट में एक छोटा सा किट लगा हुआ रहता है एक्स्ट्रा करके, कंपनी वाला ये लगा देता है। तो इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालने के लिए सिंपल सा इधर साइड में लॉक दिया गया है, ये लॉक हम निकाल लेंगे। धीरे धीरे इस लॉक को हम निकालेंगे। उसके बाद इस front panel को निकाल लेते हैं। देखिए करीब करीब निकल चुका है। ये देखिए हमने इसको खोल दिया है। तो इसमें देखते हैं इसका जो सॉकेट है उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसको हम ये जो इसका जो पीसीबी है, पीसीबी को निकालना पड़ेगा हमको। तो इस पीसीबी को निकालने के लिए यहाँ पे जितना सारा स्क्रू है, स्क्रू को हम खोलना पड़ेगा हमें।
यहाँ पे पानी जैसा कुछ गिरा हुआ है, कार्बन जैसा है, इसको अभी हम साफ कर देंगे। तो पहले इसको खोल लेते हैं। देखिए ये अलग हो चुका है। देखिए यहाँ पे जो है कुछ कार्बन जैसा है, यहाँ पे देखते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे भी कार्बन जैसा है, ठीक है। तो इसको भी निकालना पड़ेगा, ये वॉल्यूम का नॉब जो है इसको भी निकालना पड़ेगा, तभी हम इसमें काम कर सकते हैं। ये जो रिमोट होता है उस तरह का है ये पैनल। इस पैनल को हम साफ करके देखेंगे। देखिए दोस्तों ये अंदर में इसका पावर बटन है, ये ये पावर बटन है अंदर में, आपको दिखाई दिया होगा। यहाँ पे पावर बटन है, ये इसको प्रेस करते ही पावर ऑन होता है। तो हमें इसको जो है अच्छे से इसको क्लीन करना पड़ेगा। देखिए किस तरह का कार्बन जैसा हो रखा है, इसको हम अच्छे से साफ कर लेंगे, उसके बाद देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमें पता चला है, यहाँ पे ये जो छोटा-छोटा इधर लाइन होता है, ये जो लाइन है कहीं पे हमारा लाइन जो है डिस्कनेक्ट होकर हो रखा है। देखिए यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, मीटर की तरफ देखिएगा, यहाँ पे हमें देखिए की वोल्टेज मिलता है 4.7 वोल्ट, ठीक है। यहाँ पे की वोल्ट मिलता है 4.7 वोल्ट, लेकिन यहाँ पे जो है वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है। देखिए की वोल्टेज इधर नहीं मिल रहा है। ये जो बटन है ये हमें काम करना कर नहीं रहा है, लेकिन यहाँ पे की वोल्टेज है, यहाँ पे हमारा की वोल्टेज नहीं है, ठीक है। इसके वजह से ये हमारा बटन जो है पावर बटन काम नहीं कर रहा, और इसका जो है नेक्स्ट अगेन का बटन भी काम नहीं कर रहा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा वोल्टेज हमारा मिसिंग है हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए 4.7 वोल्ट इसमें है, लेकिन जो है यहाँ से ये ट्रैक यहाँ तक आया है, यहाँ पे वोल्टेज नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से जो करके इधर से एक छोटा छोटा सा जंपर लगा के देखेंगे ये काम करता है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो ये जो ये जो पावर बटन का दोनों स्विच है, ठीक है, ये कनेक्शन हमारा गया कहाँ, इस पॉइंट पे गया है, इस पॉइंट से जा कर के निकला इधर इस पॉइंट से, ठीक है। यहाँ पर निकला, आपको अच्छी तरह से दिखाते हैं। यहाँ पे निकला, यहाँ से निकल करके इसमें आया, ठीक है, इसमें से इसमें आकर के फिर इसमें आया, ऐसे जा करके हमारा पॉइंट जो है इसमें निकला है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक कंटिन्यूटी कनेक्शन है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक कनेक्शन नहीं है। तो यहाँ पे हम एग्जांपल लगा के देखते हैं, ये जो की वोल्टेज है, मतलब की बोल्ट बोलते हैं, की बोल्ट, कोई भी स्टीरियो में की बोल्ट होता है, मतलब स्विचिंग वोल्टेज होता है, जो कोई भी स्विच हम दबाएंगे तो वोल्टेज हमारा जो है ब्लिंक करेगा। ये वोल्टेज हमारा जो है यहाँ पे आ नहीं रहा, तो अगर वोल्टेज नहीं आएगा तो हमारा जो इस आईसी को जो है सिग्नल कैसे मिलेगा, इस सिग्नल आईसी, इस आईसी को सिग्नल मिलेगा तब भी हमारा यहाँ से जा कर के इसका जो अंदर में आईसी है, प्रोसेसर है, प्रोसेसर को सिग्नल देगा, ठीक है। प्रोसेसर को सिग्नल देगा तब भी प्रोसेसर ऑन होगा, स्टीरियो हमारा ऑन होगा। तो इस तरफ का, इस तरफ का बटन वगैरह अच्छी तरह से काम कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जो अगेन बटन है ये काम नहीं कर रहा, और इधर सोर्स बटन हमारा काम नहीं कर रहा, और इधर, इधर पावर बटन भी काम नहीं कर रहा। तो हम यहाँ पे ये जो वोल्टेज हमें दिख रहा है आपको दिखाते हैं अच्छी तरह से, आप देखिएगा। यहाँ पे दोस्तों ये जो जंपर है यहाँ से यहाँ तक कनेक्शन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कनेक्शन हमारा ड्रॉ यहाँ से यहाँ तक कट कट दिखाई दे रहा है, मतलब यहाँ से डिस्कनेक्ट हो रखा है। हमने इधर किसी चीज़ से साफ़ किया है, साफ़ करने के बाद हमारा दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे डिस्कनेक्ट है। तो यहाँ पे हम जंपर लगा के देखते हैं ये काम करता है या नहीं। कभी-कभी यही स्टीरियो में यही होता है, जो ट्रैक जो है मिसिंग होता है, इसलिए हमारा बटन वगैरह काम नहीं करते हैं। तो, तो हम इसमें पहले एक जंपर लगा के दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों देखिए हमने इस तरह से यहाँ पे सोल्डरिंग करके इसको जॉइन कर दिया है। यहाँ तक हमारा 4.7 वोल्ट आ रहा था, लेकिन जो है इस ट्रैक से इस तरफ जाने वाले ट्रैक पर हमारा कोई वोल्टेज नहीं था। तो हमने यहाँ पे एक जंपर लगा दिया और जंपर किस तरह से लगा देखिए, यहाँ से जा कर के इस तरफ गया, इस तरफ जा कर के फिर से इस तरफ आया, फिर ऐसे आया, फिर ऐसे आया, जा कर के यहाँ पे हमने सोल्डरिंग कर दिया। ये जो स्विच है ये हमारा अगेन का स्विच है, यहाँ पे जा कर के ये कनेक्शन हमारा हो चुका है। तो हम अभी देखते हैं इसमें ट्रैक में जो है वोल्टेज आना चाहिए, जितना वोल्टेज आना चाहिए वो वोल्टेज हमारा मौजूद है या नहीं, हम आपको दिखाते हैं। हमने पहले जो है stereo को एक ग्राउंड देना है हमारा। अभी देखिए मीटर की तरफ देखिएगा, यहाँ पे हमारा 4.7 वोल्ट है, देखिए 4.7 वोल्ट, और यहाँ पे देखिए 4.7 वोल्ट है, यहाँ पे 4.7 वोल्ट है। मतलब यहाँ पे वोल्टेज हमारा मिसिंग हो रहा था, इसीलिए जो है हमारा कोई भी बटन हमारा काम नहीं कर रहा था इस साइड का, ठीक है। इस साइड का काम कर रहा था लेकिन इस साइड का काम नहीं कर रहा था। तो हम पहले इसको फिटिंग करते हैं, उसके बाद आपको चला के दिखाते हैं ये अभी काम कर रहा है या नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमारा वोल्टेज जो है की वोल्ट की वोल्ट हमारा मौजूद है, इसीलिए हम कंफर्म है ये हमारा काम करेगा। अभी देखते हैं फिटिंग करके, बिना फिटिंग के तो इसको चला नहीं सकते, तो इसको फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद आपको इसका प्ले करके आपको इसका साउंड सुनाते हैं, ठीक है। देखते रहिए, पहले इसको अच्छे से इसको फिटिंग कर लेते हैं। ये stereo में जो है ज़्यादातर ये जो स्विच का प्रॉब्लम ही होता है, तो अगर किसी को इसके बारे में ज़्यादा ही माथा बच्ची करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप एक काम कीजिएगा कि वोल्टेज वगैरह आप अच्छे से चेक कीजिएगा, तब भी इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा, नहीं तो दिन भर माथा पच्ची करेंगे तो ये stereo हमारा बन नहीं सकेगा, ठीक है। ये हमारा इस तरफ का रो जो कीपैड है वो लग गया है, अभी इस तरफ का लगा देते हैं। उसके बाद आपको चला के भी दिखाएंगे।
ये हमारा वीडियो जो है दोस्तों, बहुत सारे लोग देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, ठीक है। तो आपके लिए बहुत मेहनत से हम वीडियो बनाते हैं। ये देखिए इस तरह से फिटिंग हो चुका है। तो इसका जो वॉल्यूम का बटन है इसको भी लगाना पड़ेगा। वॉल्यूम देखिए किस तरह का है, ये हमारा वॉल्यूम है, इसको लगा देते हैं पहले, उसके बाद बाकी जो काम है वो हम करेंगे। लग गया। ये जो बटन है इसको भी लगा देते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो ग्रुप मतलब ये देखिए फिटिंग हो गया। तो अब इसको, इसका जो front panel है इसमें लगा देते हैं, उसके बाद सारा फिटिंग वगैरह हम करेंगे। यहाँ पे देखिए धूल मिट्टी लगा है, इसको थोड़ा साफ कर देते हैं। इस तरह से बैठ गया। इसका जो ग्लास है इसको भी थोड़ा साफ कर देते हैं, क्योंकि एक बार एक फिटिंग हो गया दोबारा खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एक प्रॉब्लम हो गया, इसको हमको फिर से खोलना पड़ेगा। ये अंदर में जाता है, पहले इसको खोल लेते हैं। यहाँ पे बैठता है। ये नोब हम बाहर से लगाएंगे, इसको पहले इधर अच्छे से बिठा लेते हैं। ये देखिए अभी हम नोब को लगाएंगे। पहले ये जो वॉल्यूम का नोब है इसको पहले लगा लेते हैं। यहाँ पे ग्रुप बना हुआ रहता है, उस ग्रुप में ही लगाना पड़ेगा। यहाँ पे, यहाँ पे छोटा सा वॉशर लगा हुआ है रबर के, ये लग गया, तो इसका स्क्रू भी लगा लेते हैं। तो उसको फिटिंग करते हैं, उसके बाद आपको साउंड इसका सुना के दिखाते हैं। देखिए हमारा stereo भी फिटिंग हो चुका है, तो इसको ऑन करते हैं। देखिए बिल्कुल काम कर रहा है, अभी वॉल्यूम का भी काम कर रहा है। इसमें जो source S R C, S R C button है ये भी देखते हैं, ये भी देखिए काम कर रहा है। ठीक है, मतलब यहाँ पे जो हमारा एक लाइन हमारा टूट गया था उसके वजह से हमारा stereo जो है वर्क नहीं कर रहा था। अभी हमारा stereo बिल्कुल वर्क कर रहा है। इसका एम पी थ्री भी प्ले हो चुका है। ये देखिए नेक्स्ट भी हो रहा है, अगेन भी हो रहा है, ये हमारा अगेन हो रहा है, ये हमारा नेक्स्ट हो रहा है। ठीक है, बढ़िया से काम कर रहा है, सारा बटन इसका ओके है। ये बेस ट्रिपल सारा निकल रहा है। ठीक है, stereo हमारा ओके है। इसमें इतना ही काम था। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.